हाय एवरीवन, IGNOU के रीजनल सेंटर दिल्ली टू ने असाइनमेंट सबमिशन की गाइडलाइंस रिलीज़ कर दी हैं दिसंबर 2023 एग्जामिनेशन के लिए। अभी कुछ स्टडी सेंटर इसमें मिसिंग हैं तो थोड़ा सा वेट कर लीजिएगा, इस पीडीएफ को बार बार डाउनलोड करके देख लीजिएगा। ये वेबसाइट है ऑफिशियल, यहाँ पर अबाउट अस के सेक्शन में ही आपको असाइनमेंट सबमिशन का लिंक मिलेगा। यहाँ पर आप जाओगे तो यहाँ पर एक गाइडलाइंस का लिंक है, इसको आप डाउनलोड करोगे, लेकिन ये जून का ही है, इसको तो हम इग्नोर कर देते हैं। यहाँ पे इंस्ट्रक्शन का लिंक है, इसको हम डाउनलोड करेंगे। ठीक है, ये पीडीएफ बाद में रिवाइज भी हो सकती है, तो इसको बार बार डाउनलोड करके देख लीजिएगा अगर आपके स्टडी सेंटर का नाम इसमें नहीं है। सबसे पहले हम बात करते हैं, यहाँ पर विवेकानंद कॉलेज है। विवेकानंद कॉलेज के असाइनमेंट सिर्फ और सिर्फ ऑनलाइन मोड में सबमिट होंगे और यहाँ पे कोर्सेज वाइज गूगल फॉर्म के लिंक दिए हैं। अभी गूगल फॉर्म के बारे में मैं विस्तार से बात करूंगा, ठीक है। अच्छा, इसके अलावा यहाँ पे स्वामी श्रद्धानंद कॉलेज है, ये बोल रहे हैं कि हम ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों ही मोड में असाइनमेंट सबमिट करवाएंगे। ठीक है, ऑनलाइन के लिए ये ईमेल आईडी दी गई है, इस ईमेल आईडी पर असाइनमेंट सबमिट करने हैं। ऑफलाइन करोगे तो यहाँ पे पूरा एड्रेस गिवन है कॉलेज का, और ऑफलाइन मोड में हर, हर एक दिन ये लोग एक्सेप्ट करेंगे असाइनमेंट, यानी कि सातों दिन एक्सेप्ट करेंगे, सुबह नौ से शाम पाँच बजे के बीच। मोर ओवर यहाँ पे स्पीड पोस्ट से भी आप असाइनमेंट भेज सकते हो, यहाँ पर गिवन है। इसी के साथ साथ दूसरा स्टडी सेंटर यहाँ पे पीसी ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट है, ये भी आपके असाइनमेंट ईमेल के थ्रू भी सबमिट करवा रहे हैं। ऑफलाइन मोड में सैटरडे संडे को सबमिट कर सकते हो, पूरा एड्रेस और टाइमिंग यहाँ पर गिवन है। स्पीड पोस्ट से भी आप सबमिट कर सकते हो। इसी तरीके से श्यामलाल कॉलेज है, जो कि सिर्फ स्पीड पोस्ट से असाइनमेंट सबमिट करवा रहा है, ठीक है, उसकी डिटेल यहाँ पर गिवन है, पूरा एड्रेस वगैरह। टेकना इंस्टीट्यूट है, ये इंस्टीट्यूट ऑफलाइन मोड में असाइनमेंट सबमिट करवा रहा है। यहाँ पे दिन लिखे गए हैं, टाइमिंग लिखी गई है, कहाँ कहाँ कब कब सबमिट होंगे वो आप लोग देख सकते हो। पूरा एड्रेस यहाँ पे गिवन है कॉलेज का। इसके अलावा यहाँ पे जगन्नाथ कम्युनिटी कॉलेज है, ये सैटरडे संडे को सिर्फ ऑफलाइन मोड में सबमिट करवा रहा है, टाइमिंग यहाँ पर मेंशन है। स्पीड पोस्ट से भी यहाँ पर आप भेज सकते हो। स्कूल ऑफ प्रोफेशनल डेवलपमेंट है, ये इसमें भी यहाँ पे दिन बताए गए हैं, टाइमिंग बताई गई है, यहाँ पे ऑफलाइन मोड में असाइनमेंट सबमिट होंगे, स्पीड पोस्ट से भी आप भेज सकते हो। और vision institute of advanced advance studies है, यहाँ पे हर एक सात दिन में असाइनमेंट सबमिट होंगे, टाइमिंग गिवन है, गेट नंबर यहाँ से एंट्री होगी, एड्रेस गिवन है, स्पीड पोस्ट से भी आप यहाँ पर भेज सकते हो। सत्यवती कॉलेज मॉर्निंग में असाइनमेंट ऑफलाइन मोड में सबमिट होंगे, सैटरडे और संडे को, टाइमिंग गिवन है, स्पीड पोस्ट से यहाँ पर नहीं होंगे। जाकिर हुसैन दिल्ली कॉलेज में Monday to Saturday offline mode में सबमिट होंगे, टाइमिंग गिवन है, स्पीड पोस्ट से यहाँ पर नहीं होंगे। माता सुंदरी कॉलेज में ओनली ऑफलाइन मोड में सबमिट होंगे, सैटरडे और संडे को, टाइमिंग गिवन है, स्पीड पोस्ट से यहाँ पर नहीं होंगे। अदिति महाविद्यालय में ऑफलाइन सबमिट होंगे, मंडे टू सैटरडे, टाइमिंग यहाँ पर गिवन है और एंट्री कहाँ से होगी वो गिवन है, स्पीड पोस्ट से यहाँ पर नहीं होंगे। जहाँ पर एन ए लगा हुआ है स्पीड पोस्ट से, इसका मतलब वहाँ पर स्पीड पोस्ट से वो लोग एक्सेप्ट नहीं कर रहे हैं, इस चीज़ को भी ध्यान रखना।
इसके अलावा यहाँ पे श्री गुरु गोविंद सिंह कॉलेज है यूनिवर्सिटी ऑफ दिल्ली का, यहाँ पर ऑनलाइन मोड में सबमिट होंगे, गूगल फॉर्म का लिंक गिवन है, यहाँ पे ऑफलाइन या स्पीड पोस्ट से सबमिट नहीं होंगे। सत्यवती कॉलेज इवनिंग है, यहाँ पे ऑनलाइन भी होंगे ऑफलाइन भी होंगे। ऑनलाइन के लिए कोर्सेज वाइज गूगल फॉर्म के लिंक दिए गए हैं। ऑफलाइन करने तो यहाँ पे रूम नंबर बताया गया है कि यहाँ जाकर सबमिट कर सकते हो, सिर्फ संडे में होंगे ऑफलाइन सबमिट। टाइमिंग बताई जा रही है, इस टाइम के अकॉर्डिंग होंगे और स्पीड पोस्ट से यहाँ पर आप नहीं भेज सकते। तो ये कुछ छः, छः तो नहीं, आई एम सॉरी, कुछ दस दस बारह सेंटर की लिस्ट रिलीज करी गई है। अभी मैंने कहा कि इसको आप बार बार चेक करते रहो, ये अपडेट भी होगा। अब आ जाते हैं आपकी कुछ स्पेसिफिक गाइडलाइंस में। देखिए, जो बच्चे हार्ड कॉपी में सबमिट करने जा रहे हैं उनको पीडीएफ का तो कोई बनाने का चक्कर नहीं है, बट मेक श्योर कि पहला पेज जो हो वो IGNOU का फ्रंट पेज हो, दूसरा पेज आपका आईडी कार्ड हो, तीसरा पेज आपका क्वेश्चन पेपर हो और फिर चौथे पेज से आप असाइनमेंट बनाना शुरू कर दो। यही आपकी बेसिक गाइडलाइंस होती हैं। और कोशिश ये करना कि हर एक पेज पे अपना नाम और इनरोलमेंट नंबर लिख देना। ये तो बेसिक गाइडलाइंस है, सभी के लिए है ये तो, ठीक है। इसके अलावा अगर आप ऑनलाइन मोड में असाइनमेंट सबमिट कर रहे हो तो यहाँ पर या तो स्टडी सेंटर वाइज जो गूगल फॉर्म दिए गए हैं उसको पहले ओपन करो। जैसे मैं यहाँ पे विवेकानंद कॉलेज का एमपीएस का गूगल फॉर्म ओपन कर लेता हूँ। यहाँ पे कुछ गाइडलाइंस भी लिखी रहेंगी, इसको मैं पढ़ लूँगा। जैसे यहाँ पर please upload your assignment here, form will accept responses only once. तो मेक श्योर कि आप असाइनमेंट बहुत केयरफुली सबमिट करो, क्योंकि ये फॉर्म एक ही बार रिस्पॉन्स एक्सेप्ट करता है, तो उस चीज़ का ज़रूर से ध्यान रखिएगा, ठीक है। नेम जो भी आपका ईमेल आईडी से करोगे तो वो आपका नेम वहाँ चला जाएगा, वो लिखा हुआ है। यहाँ पे ईमेल, नाम, इनरोलमेंट नंबर, अपना आईडी प्रूफ लगाना है आपको, और असाइनमेंट यहाँ पे आप अपलोड करिए एम पी एस वन का, एम पी एस टू का अपलोड करिए, थ्री का करिए और फोर का करिए। और यहाँ पे सेकेंड ईयर का आ गया, जो भी आपका मैटर करता है उसे आप उसका अपलोड करोगे, जो भी आपका सब्जेक्ट है, ठीक है। उसके बाद क्या है जी, ये तो बहुत सारे क्वेश्चन पेपर होगा। यहाँ पे I agree का एक ऑप्शन है, इस पर सबमिट करके आप इसको सबमिट कर दोगे। ये गूगल फॉर्म मैंने सिंपली ओपन करा था एमपीएस का। अच्छा, पीडीएफ का नाम जब आप लिखोगे तो वो भी ध्यान में रखना, paper code, course code, name और इनरोलमेंट नंबर, ये पीडीएफ का नाम रख लेना। ये विवेकानंद कॉलेज की वेबसाइट पर लिखा, ये गाइडलाइंस में लिखा हुआ है। तो ये पेपर कोड क्या है, कोर्स कोड अलग है, मेरे ख्याल में तो ये दोनों चीज़ें एक ही होती हैं, तो आप एक ही लिखकर उसको बना दीजिएगा पीडीएफ का नाम, ठीक है। अच्छा, और भी देखते हैं, और भी कुछ सेंटर जो गूगल फॉर्म, अच्छा ईमेल के थ्रू जब आप असाइनमेंट सबमिट करोगे, अगर कोई स्टडी सेंटर ईमेल के थ्रू सबमिट करवा रहा है तो कोई ऐसा इशू नहीं है, पीडीएफ बनाइए, हर एक कोर्स की अलग पीडीएफ, लाइक आपके चार सब्जेक्ट हैं तो चार पीडीएफ बनाइए। कोशिश पहले ये करिएगा किसी घर की दूसरी आईडी पर ईमेल सेंड करके देखिए कि वो वहाँ जा रहे हैं नहीं जा रहे हैं।
वहाँ जा रहे जाएँगे तो आप फिर ऑफिशियल ईमेल आईडी पर सेंड कर दीजिएगा। प्रैक्टिस पर्पज़ के लिए आप पहले वो चीज़ें ट्राई कर सकते हो। और ईमेल जब आप करोगे सब्जेक्ट में लिख देना असाइनमेंट सबमिशन दिसंबर 2023 और कंपोज में लिख देना अपना नाम, इनरोलमेंट नंबर और I am submitting assignment of this course and this subject. अगर मल्टीपल ईमेल में आप भेज रहे हो, लाइक एक से ज़्यादा ईमेल में भेज रहे हो, आप एक ईमेल में सारी पीडीएफ अटैच नहीं हो पा रही हैं, तो मल्टीपल ईमेल में भी भेज सकते हो। बस कोशिश ये करना कि कंसेक्यूटिव टाइम पीरियड में ही भेजना, ऐसा नहीं कि एक एक ईमेल अभी भेज रहा हो, दूसरा एक घंटे बाद भेज रहा हो। इसलिए मैंने कहा कि पहले प्रैक्टिस करके रख लीजिएगा, उसके बाद ही ईमेल का माध्यम से असाइनमेंट सेंड कर दीजिएगा। जैसे यहाँ पर भी ईमेल के माध्यम से सेंड करना है। अब मैं किसी दूसरे गूगल फॉर्म को ढूंढ रहा हूँ जो आपकी मैं मदद कर पाऊँ उसके थ्रू। बाकी हमारे चैनल पर इंपॉर्टेंट वीडियोस अवेलेबल हैं, आप उन वीडियोस को भी जाकर देख सकते हो अगर कुछ आपको प्रॉब्लम होती है समझने में तो, ठीक है। जैसे श्री गुरु गोविंद सिंह कॉलेज का मैंने एक गूगल फॉर्म ओपन किया, यहाँ पे असाइनमेंट वगैरह का, यहाँ पे भी कुछ गाइडलाइंस लिखी गई हैं कि learner should have Gmail ID for online submission, if you don't have, ये तो बेसिक सी चीज़ है, इसको छोड़ देते हैं। यू कैन नॉट एडिट, आप गूगल फॉर्म को सबमिट कर दिए तो एक बार उसको एडिट नहीं कर सकते। फर्स्ट पेज जो होगा असाइनमेंट का, उसमें आपका नाम, कोर्स कोड, ये सब चीज़ें लिखी होना चाहिए, ठीक है। आप यहाँ से डाउनलोड भी कर सकते हो, ये देखिए ये डाउनलोड हो गया, ये फर्स्ट पेज डाउनलोड हो जाएगा गूगल फॉर्म। इसका असाइनमेंट का जो फ्रंट पेज होता है कुछ इस तरीके का होता है, वो जस्ट बता रहे हैं, ठीक है। तो आपके गूगल फॉर्म में ये अगर लिखा हुआ तो उसको स्ट्रिक्टली फॉलो करें। सेकंड पेज अगेन आपका आईडी कार्ड, थर्ड पेज आपका question paper, then fourth page से आप असाइनमेंट लिखना शुरू करोगे। एवरी पेज असाइनमेंट मैंने आपको बताया साइन होना चाहिए, आपका इनरोलमेंट नंबर होना चाहिए, या तो ऊपर लिख लो पेज के या नीचे लिख लो। For each course assignment should have scan in one single PDF, यानी कि हर एक सब्जेक्ट की अलग अलग फाइल होनी चाहिए। यहाँ पर फाइल साइज का आप यहाँ पे देख सकते हो। If there are ten question in one assignment there should be not ten separate PDF, एक एग्जांपल दे रहे हैं, ठीक है। File size maximum Google form में दस एम बी का होता है, तो आप उसके अकॉर्डिंगली करिएगा। और कुछ कुछ गूगल फॉर्म में ऐसा हो सकता है कि अलग अलग गूगल फॉर्म अलग अलग सब्जेक्ट के लिए भरना होगा, या फिर एक ही गूगल फॉर्म में सारे सब्जेक्ट के असाइनमेंट एक साथ सबमिट होंगे। जैसे यहाँ लिखा हुआ है कि if he she has six course in his program, he she should submit all the six assignment in the same time using one Google form. तो इस चीज़ को ज़रूर से ध्यान रखें, पहले सारी इंस्ट्रक्शन रीड कर लें गूगल फॉर्म की, उसके बाद ही भरें। पीडीएफ का नाम यहाँ पे अगेन बताया जा रहा है enrolment number underscore course code, यही पीडीएफ का नाम रखें। यहाँ पे एग्जाम्पल भी दिया हुआ है। और स्कैन कॉपी ये मैंने बताया दस एम बी, तो यहाँ पे भी दस एम बी बताई जा रही है। लास्ट डेट फिलहाल के लिए तो तीस सितंबर है, but it will definitely extend, तो आप वरीड मत करिएगा उस चीज़ के रिगार्डिंग, ठीक है।
बाकी यहाँ पे इस स्टडी सेंटर ने ईमेल आईडी दे रखी है क्वेरी पर्पस के लिए, अगर कुछ दिक्कत आती है तो यहाँ पे क्वेरी कर सकते हो। यहाँ पे असाइनमेंट नहीं भेजना, सिर्फ क्वेरी पर्पस के लिए रिक्वायर्ड स्क्रीनशॉट के साथ आप क्वेरी पूछ सकते हो, ठीक है। बाकी यहाँ पे Google form automatically send online acknowledgement slip, जैसे ही आप गूगल फॉर्म पे सबमिट करोगे तो ऑनलाइन एक्नॉलेजमेंट स्लिप ऑटोमेटिकली आपके पास आ जाएगी। अच्छा, यहाँ पर एक चीज़ और है, कुछ कुछ गूगल फॉर्म में हो सकता है रिसिप्ट नहीं आया, बट आपने सक्सेसफुली सबमिट कर दिया, वही आपका प्रूफ है। ईमेल के थ्रू सबमिट कर रहे हो तो कई बार क्या होता है, ईमेल के थ्रू जब असाइनमेंट सबमिट करते हैं तो वहाँ से रिवर्ट बैक आ जाता है ऑटोमेटिक। अगर वो आता है तो ठीक है, अगर वो नहीं भी आता था, आपने सेंड किया हुआ प्रॉपरली, तो वो आपका प्रूफ है कि हाँ जी आपने असाइनमेंट सबमिट कर दिए हैं। बाकी नीचे आपसे डिटेल मांगेगा, ठीक है, मैंने इंस्ट्रक्शन रीड कर दी, प्रोसीड करके इस गूगल फॉर्म को भर दीजिएगा। बाकी जो भी आपकी गाइडलाइंस है उनको फॉलो अप करते हुए गूगल फॉर्म को भर दीजिएगा। जैसे मैं यहाँ पे एक और कॉलेज है, आई थिंक ये सत्यवती कॉलेज इवनिंग है, उसकी गाइडलाइंस यहाँ बताई जाएंगी, तो उसे आप यहाँ पे देख सकते हो और असाइनमेंट सबमिट कर सकते हो। अब इसमें भी देखो, इसमें कहीं गाइडलाइंस में नहीं लिखा कि एक ही गूगल फॉर्म में सबमिट होंगे, लेकिन समझने से उसको पता चलेगा। जैसे देखिए यहाँ पे आपने सारी डिटेल आपने लिख दी, कितने नंबर ऑफ असाइनमेंट सबमिट करने हैं आपको वो लिख दिए, ठीक है। और फिर यहाँ पे कोर्स कोड लिखो पहले असाइनमेंट का, उसकी पीडीएफ, दूसरे असाइनमेंट का कोर्स कोड उसकी पीडीएफ, फिर तीसरे का, फिर उसकी पीडीएफ, फिर चौथे का, फिर उसकी पीडीएफ, ऐसे ही जितने हैं उसकी पीडीएफ अपलोड कर करके यहाँ पे आएगा और इसको एक्सेप्ट करके सबमिट कर दोगे, that's it. तो यही गाइडलाइंस है दोस्तों Rc Delhi 2 की। और जैसे कि मैंने वीडियो की शुरुआत में कहा, अभी सभी स्टडी सेंटर इसमें अपडेट नहीं हुए हैं, वो टाइम के साथ अपडेट हो जाएंगे। तो आपसे रिक्वेस्ट है कि इस पेज को रेगुलर इंटरवल पर चेक करते रहिए, खासकर अगर आपका स्टडी सेंटर का नाम इसमें नहीं है तो। I hope दोस्तों आपको ये जानकारी यूजफुल लगी हो, तो वीडियो को शेयर कीजिएगा। Thank you.